आज के टॉपिक में Reasoning में Relationship और Analogy Test में आज हम अगले हम प्रैक्टिस करने वाले हैं इसमें कुछ क्वेश्चनों की। जिस प्रकार के क्वेश्चन इसमें पूछे जाते हैं वो मैंने अधिकतर आपको करा दिए हैं, ठीक है। और एक क्लास में और बता दूंगा आपको जो क्वेश्चन इसमें आपके UPSSSC की परीक्षा में पूछे गए हैं। अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और आपके क्वेश्चन जो हैं इसी रिलेटिव क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन है आज का इस टॉपिक का। देखिए यहाँ पे उस उस शब्द का हमें चयन करना है जो शब्द पहला जिस प्रकार संबंधित है उसी प्रकार दूसरा शब्द यहाँ पर संबंधित है। तो यहाँ पर अगर बात करें पक्षी की, तो पक्षी वैज्ञानिक, जिस प्रकार से पक्षी का संबंध पक्षी वैज्ञानिक से है, ठीक है, यानी कि पक्षियों का अध्ययन पक्षी वैज्ञानिक करते हैं। यहाँ पर अगर बात की जाए तो यहाँ पर पक्षी जो है पक्षी वैज्ञानिक, पक्षी का अध्ययन कौन करते हैं, पक्षी वैज्ञानिक। तो उसी प्रकार कीटों का अध्ययन कौन करते हैं यहाँ पर, तो कीटों का जो अध्ययन करते हैं वो आपके कीट वैज्ञानिक करते हैं, ठीक है। कौन करते हैं आपके कीट वैज्ञानिक करते हैं कीटों का अध्ययन। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर हो जाएगा, एंटोमोलॉजिस्ट आपका आंसर इसका हो जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इनको भी आपको नोट करके चलना है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से उस विकल्प का चयन करें जैसे तीसरा शब्द वैसे ही संबंधित जिस प्रकार से प्रथम शब्द दूसरे से संबंधित है। तो यहाँ पर देखिए दस दशमलव दस का मतलब यहाँ पर इन्होंने कहा है दशमलव, तो उसी प्रकार दो का संबंध क्या होगा। देखिए दस की यहाँ पर बात करूँ, देखिए जिस प्रकार से दशमलव पद्धति का आधार क्या होता है आपका, दस क्या होता है, दशमलव पद्धति का आधार होता है, ठीक है। तो आपका दो जो होता है वो आपका बाइनरी का आधार होता है, ठीक है। तो यहाँ पर तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, वो आपका बाइनरी का आधार होता है, ठीक है। तो दो क्या होता है आपका बाइनरी का आधार होता है, ठीक है। दो आपका बाइनरी का आधार होता है, ठीक है। चलिए जिसे बोलते हैं द्वैधारी, ठीक है, तो इसे द्वैधारी भी बोलते हैं बाइनरी को। तो यहाँ पर इसको आंसर क्या हो जाएगा आपका, बी आंसर इसका हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है समान युग्म खोजें, जैसे लेखक किताब, तो लेखक का किताब से, देखिए यहाँ पे अगर बात करें जिस प्रकार का संबंध किससे आपका लेखक का किताब से होता है, तो उसी प्रकार हमें आगे बताना है। देखिए यहाँ पर अगर बात करें तो दर्जी का सुई से संबंध नहीं होगा, ठीक है, क्योंकि दर्जी का तो कपड़े से होता है। चिकित्सक का यहाँ पे अगर बात करें तो चिकित्सक का भी यहाँ पर नहीं होगा। यहाँ पर जिस प्रकार देखिए लेखक क्या लिखता है आपका, किताब बनाता है, ठीक है। लेखक क्या करता है आपका, लिखने का कार्य कौन करता है यहाँ पर, लिखने का कार्य, ठीक है। तो यहाँ पर लिखने का कार्य की बात हो रही है, उसके कार्य की, ठीक है। तो लिखने का कार्य करता है। तो उसी प्रकार यहाँ पे अगर देखें तो बढ़ई क्या करता है आपका, फर्नीचर बनाने का काम करता है, ठीक है। क्या करता है, फर्नीचर बनाने का कार्य करता है, कौन आपका, बढ़ई, ठीक है। बाकी आपके ज्वेलर का यहाँ पर क्या होता है, सोना नहीं होगा, ठीक है।
चलिए अगला ऑप्शन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, उस उस शब्द का चयन करें जिस प्रकार से तीसरा संबंध। देखिए यहाँ पर उसी प्रकार बताना है, जैसे आपका छः का 180 है तो उसी प्रकार पाँच अनुपात आपका यहाँ पर क्या होगा। देखिए यहाँ पर जिस प्रकार से छः अनुपात 180 है तो पाँच अनुपात यहाँ पर क्या होगा। देखिए यहाँ पर अगर बात करें छः अनुपात 180 आया कैसे, देखिए यहाँ पर अगर हम छः गुणा अगर यहाँ पर हम 30 कर दें, यानी कि इसको 30 से गुणा कर दें तो आपका कितना आ जाएगा, 180 आ जाएगा। उसी प्रकार यहाँ पर अगर हम पाँच की गुणा अगर 30 में कर दें तो कितना आएगा आपका, यानी कि 150 यहाँ पर आ जाएगा। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पर, डी ऑप्शन इसका हो जाएगा, यानी कि 150 इसका आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। उस विकल्प का चयन करें जो तीसरे शब्द से उसी प्रकार से संबंधित है जिस प्रकार दूसरा शब्द पहले से संबंधित है। तो 23 का यहाँ पर उनहत्तर हुआ है तो 27 का क्या होगा। देखिए पहले तो हमें ये पता लगाना बहुत ज़रूरी होता है कि उनहत्तर आया किस प्रकार से। देखिए यहाँ पर अगर हम 23 गुणा तीन करते हैं तो कितना आएगा हमारा, उनहत्तर आ जाएगा। ठीक है, तो उसी प्रकार यहाँ पर हम 27 गुणा तीन करेंगे तो 27 गुणा तीन करते हैं तो कितना आएगा हमारा, 81 यानी कि इक्यासी आंसर इसका आ जाएगा। जो प्रक्रिया पहले में होती है वही हमें तीसरे में भी लगानी होती है। ठीक है, तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है, जो प्रक्रिया हम पहले ऑप्शन में लगाएंगे वही हमें दूसरे उसमें भी लगानी होती है। ठीक है, तो यहाँ पर इक्यासी इसका आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, देखिए यहाँ पर अगला क्वेश्चन बताना है। तो क्वेश्चन है आपका, उस विकल्प का चयन करें जो तीसरे शब्द से उसी प्रकार से संबंधित है जिस प्रकार से दूसरा शब्द पहले से संबंधित है। देखिए यहाँ पर जो दुआ है दस का एक सौ पाँच हुआ है तो अट्ठारह का हमें यहाँ पर बताना है क्या होगा। देखिए यहाँ पर दस एक सौ पाँच किस तरीके से आया है पहले तो हमें ये भी पता होना चाहिए। देखिए यहाँ पे अगर बात करें, अगर यहाँ पर देखिए यहाँ पर अगर हम ठीक है दस का वर्ग करते हैं तो कितना आएगा हमारा, दस ढाई सौ। ठीक है, सौ आ गया। और इसमें देखिए यहाँ पर कितना आया हमारा, सौ आ गया। और इसमें अगर हम पाँच ऐड कर दें, ठीक है, कितना ऐड कर दें, पाँच ऐड कर दें तो कितना हो जाएगा हमारा यहाँ पर एक सौ पाँच हो गया। अब उसी प्रकार हम अठारह का अगर वर्ग करते हैं तो अठारह का वर्ग कितना आएगा यहाँ पर देखिए, तो अठारह का जब वर्ग करेंगे तो कितना होता है अठारह अठारह। देखिए यहाँ पर जितने भी ऑप्शन मैंने आपको पहले ही बताए थे, आपको गुणा भाग सब चीज़ करके देखनी होती है। ठीक है, तो अठारह अठारह में कितना होता है आपका, तीन सौ चौबीस हो जाएगा। तीन सौ चौबीस में अगर हम प्लस पाँच कर दें तीन सौ चौबीस, और यहाँ पर देखिए यहाँ पर हुआ क्या है, अब एक चीज़ और बताऊँ यहाँ पर आपको, यहाँ पर जो हुआ है आपका, और यहाँ पर देखिए इसको थोड़ा सा यहाँ पर नोट करें, देखिए इसमें जो हुआ है आपका दस का वर्ग हुआ है, ठीक है, और आपका दस बटे दो, ठीक है, यानी कि दस का आधा ही इन्होंने इसमें जोड़ा है। तो यहाँ पर अगर दस का वर्ग करें तो कितना आया हमारा यहाँ पर सौ आ गया, और दस का यहाँ पर अगर आधा करते हैं तो पाँच आया है, जब हमारा एक सौ पाँच यहाँ पर आया है। तो उसी प्रकार से हमें अठारह का यहाँ पर करना है। देखिए अठारह कैसे करना है, तो अठारह का जब वर्ग करेंगे तो अठारह का वर्ग प्लस अठारह बटे दो हमें यहाँ पर करना है, ठीक है। तो अब यहाँ पर क्या आ जाएगा, अठारह का जो वर्ग होता है वो आपका तीन सौ चौबीस होता है, और जब अठारह का आधा कितना होगा यहाँ पर आपका नौ, ठीक है, तो यानी कि दो काटेंगे तो नौ आ जाएगा। उसी प्रकार से हमने यहाँ पर काटा था, ठीक है, तो कितना हो जाएगा तीन सौ चौबीस और नौ कितने होते हैं हमारे तीन सौ तैंतीस, इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो जोड़ गुणा भाग हमें सभी प्रकार से करके देखनी होती है इन क्वेश्चनों में, जब ही इनके आंसर हम कर सकते हैं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, दिए गए आकृतियों में से उस समान पैटर्न वाले विकल्प को चयन करें जो यहाँ पर उसको दर्शाता है। देखिए यहाँ पर अगर बात करें तो इसमें बताना है कि समान आकृति कौन से उसमें है। देखिए पहले ऑप्शन को यहाँ पर अगर हम देखें, देखिए अगर यहाँ पे देखें कौन सी आकृति को दी गई आकृति का पैटर्न का पालन करने वाले का विकल्प का चयन करें, तो यहाँ पर देखना है हमें कौन सी आकृति ऐसी है जो इसका चयन यहाँ पर करती है, ठीक है। देखिए यहाँ पर एक चीज़ देखें तो यहाँ पर प्रत्येक आकृति दो भागों में बटी हुई है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम देखते हैं प्रत्येक आकृति क्या है यहाँ पर आपकी दो भागों में बटी हुई है, ठीक है। तो दो भागों में बराबर भागों में बांटा गया, ठीक है, दो बराबर भागों में यहाँ पर बांटा गया है। आकृति को क्या है आपका, आकृति को दो बराबर भागों में यहाँ पर बांटा गया, ठीक है। तो दो बराबर भागों में बांटा गया है यहाँ पर। अब बांटा किस प्रकार का है, देखिए यहाँ पर आपकी दो बराबर भाग है इसके यहाँ पर भी, ठीक है, इसका एक भाग ये, एक ये, एक इसी प्रकार यहाँ पे इसके दो भाग हैं, इसके भी दो हैं और इसके भी दो हैं। तो उसी प्रकार यहाँ पे अगर हम पहले ऑप्शन में देखते हैं तो ये दोनों बराबर नहीं हो रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपका तीन भागों बराबर बांटा गया है और यहाँ पर भी आपके दो बराबर भाग नहीं हो रहे हैं, एक त्रिभुज है एक चतुर्भुज है, ठीक है। लेकिन ऑप्शन नंबर सी में देखते हैं तो दोनों इसके बराबर भाग हैं, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, उस विकल्प का चयन करें जो आकृति तीन से उसी प्रकार से संबंधित है जिस प्रकार आकृति दो एक से संबंधित है। देखिए यहाँ पर अगर देखें तो पहली आकृति को यहाँ पर अगर हम देखते हैं तो पहली आकृति में देखिए हुआ क्या है, यहाँ पर जो त्रिभुज था वो आपका कहाँ चला गया, अंदर, ठीक है। त्रिभुज कहाँ चला गया आपका, अंदर। जो आपकी चतुर्भुज था, ठीक है, यहाँ पर अंदर था वो आपका बाहर आ गया, ठीक है, और आपका यहाँ पर गुणा का निशान अंदर हो गया जो आपका जैसे था, ठीक है। तो गुणा का निशान आपका वैसे ही रहा, यानी कि जो कट का निशान था क्रॉस का वो आपका वहीं रहा। तो उसी प्रकार से हमें यहाँ पर करना है। तो देखिए यहाँ पर त्रिभुज बाहर था तो अंदर हो गया, तो उसी प्रकार से हम त्रिभुज को यहाँ पर क्या करना है, त्रिभुज हमारा अंदर आएगा, ठीक है, और आपका जो क्रॉस का निशान है ये हमारा ऐसे ही रहेगा, ठीक है, ये हमारा क्या रहेगा, ऐसे ही रहेगा। और जो यहाँ पर त्रिभुज है, ठीक है, त्रिभुज है वो हमारा कहाँ जाना चाहिए, यानी कि बाहर आ जाना चाहिए, ठीक है। तो कहाँ जाना चाहिए, बाहर आ जाना चाहिए। तो यहाँ पर अगर हम इसको देखते हैं तो हमारा त्रिभुज यहाँ पे बनेगा, ठीक है, तो इस तरीके से बन जाएगा। अगर इस ऑप्शन को हम देखें तो ये ऑप्शन आपको किसी में देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि देखिए नहीं मिलेगा, क्यों, क्योंकि हम त्रिभुज को देखिए अब यहाँ पे त्रिभुज अगर ऑप्शन नंबर डी में देखते हैं तो त्रिभुज हमें यहाँ पर मिल जाएगा, क्योंकि बाकी में सब जो है आपके जो चिन्ह दिया हुआ बीच में वो आपके, ठीक है, गुणा क्रॉस में है, यहाँ भी क्रॉस में है, यहाँ भी क्रॉस में है, तो यहाँ पर लेकिन प्लस बन रहा था, तो इसके अनुसार ऑप्शन नंबर डी हमारा इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो इस चीज़ का भी ध्यान रखना होता है, थोड़ा इस चीज़ को ध्यान से बनाना होता है। उसी प्रकार हम इन आकृतियों को हल कर सकते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, अगला क्वेश्चन है यहाँ पर उस विकल्प का चयन करें जो आकृति सी से उसी प्रकार से संबंधित है जिस प्रकार से आकृति बी एक से संबंधित है। यहाँ पर आकृति की बात करें, देखिए यहाँ पर, यहाँ पर अगर देखिए एक, यहाँ पर अगर ऑप्शन नंबर देखें तो ए के ऊपरी हिस्से को यहाँ पर इन्होंने पलट कर तो उसके ऊपर रखा है, ठीक है, यहाँ पर पलट कर उसके ऊपर यहाँ पर एक आकृति थी आपकी ये, ठीक है, और एक आकृति इन्होंने इसके ऊपर यहाँ पर ये रख दी। तो उसी प्रकार यहाँ पर अगर हम बी आकृति को देखें तो इन्होंने क्या किया, जो आकृति बन रही थी उसको यहाँ पर इन्होंने पलट के रख दिया, ठीक है, यहाँ पर बंद नहीं है लेकिन पलट के इस आकृति को यहाँ पर इन्होंने रख दिया है। तो उसी प्रकार से यहाँ पर अगर आकृति को इसको यहाँ पर पलटते हैं, ठीक है, अगर यहाँ पर इस आकृति को यहाँ पर पलटते हैं, ठीक है, तो बीच के निशान यहाँ पर गायब होने हैं ये वाले, और यहाँ पर इसको अगर हम पलटें तो यहाँ पर ऑप्शन क्या हो जाएगा, देखिए यहाँ पर इसको अगर पलटें हम, यहाँ पर इसको बनाया हमने ऐसे, ठीक है, ये हो गया। अब अंदर के जो हमें इसको भी यहाँ पर खोलना है, ठीक है, तो यहाँ पर अगर इसको खोलते हैं तो ऑप्शन ये क्या हो जाएगा हमारा, तो इसको भी यहाँ पर देखिए, तो इसको भी खोला तो आकृति हमारी कौन सी बन जाएगी, अगर यहाँ पे देखते हैं तो आकृति इसके अनुसार जो बनेगी हमारी वो आपकी सी आकृति यहाँ पर बन जाएगी, ठीक है। तो सी आकृति यहाँ पर हमारी बन जाएगी, ठीक है। चलिए ऑप्शन नंबर अगला देखते हैं, अगला क्वेश्चन क्या है। जिस प्रकार से तीसरा शब्द वही संबंध है जैसा कि दूसरे शब्द का पहले से पहले का है। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पे अगर बात करें N Q B K O P W J K W J, तो उसी प्रकार सी जी यू डब्ल्यू यहाँ पर हमें बताना है। देखिए यहाँ पर जो आया है आपका, अगर इसको हम यहाँ पर देखें तो ये हुआ क्या है यहाँ पर, देखिए यहाँ पर कुछ नहीं हुआ है, केवल क्या हुआ है प्लस आपका एक, ठीक है, एन ओ प्लस एक पी क्यू यानी कि माइनस एक, तो यहाँ पर प्लस एक और माइनस एक आपका हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर आपका माइनस एक और प्लस एक यहाँ पर हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर इस चीज़ को ध्यान रखना है, यानी कि एन वी के जो है यहाँ पर आपका जो हुआ है, अगर उसको देखें ओ पी डब्ल्यू जे, तो यहाँ पर आपका पहले क्या हुआ, प्लस एक हुआ, ठीक है, प्लस एक हुआ, उसके बाद यहाँ पर आपका माइनस एक, फिर आपका प्लस एक, ठीक है, और फिर आपका माइनस एक, ठीक है। के का कितना होता है, ग्यारह होता है, जे का कितना होता है, दस होता है। तो इस चीज़ को ध्यान रखना, प्लस एक माइनस एक हुआ है, उसी प्रकार से यहाँ पर हमें करना है। देखिए यहाँ पर अगर सी का कितना होता है, तीन होता है, जी का कितना होता है आपका सेवन होता है, यू का कितना होता है आपका इक्कीस होता है, डब्ल्यू का कितना होता है आपका तेईस होता है, ठीक है। तो यहाँ पर जब इसमें हम, ठीक है, तो इसमें जब माइनस करेंगे, देखिए इसमें जब प्लस करेंगे तो सी के बाद इसमें अगर एक प्लस किया हमने तो कितना हो जाएगा हमारा, यानी कि चार यहाँ पर हमारा डी आना चाहिए। उसी प्रकार जी का सेवन होता है, तो इसमें से माइनस, देखिए यहाँ पर जब एक करेंगे तो यहाँ पर देखिए तो जी का कितना होता है हमारा सेवन होता है, तो एफ हो जाएगा यहाँ पर माइनस, यानी कि एफ हो जाएगा सिक्स, माइनस एक करेंगे तो सिक्स हो जाएगा। यू का कितना होता है इक्कीस होता है, तो यहाँ पर प्लस एक करेंगे तो क्या आ जाएगा हमारा बी, यानी कि बाईस आ जाएगा। उसी प्रकार डब्लू का तेईस होता है, ठीक है, और माइनस जब यहाँ पर एक करेंगे तो हमारे यहाँ पर क्या आ जाएगा माइनस, यानी कि एक करेंगे तो यहाँ पर बी आ जाएगा बाईस, ठीक है। तो option number D F B V यहाँ पर इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो ये कौन से ऑप्शन में है इसको भी देख लेते हैं, ये ऑप्शन नंबर हमारा बी में ही आंसर है, ठीक है, डी एफ बी वी। तो इस प्रकार से भी क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, इसको थोड़ा हमें ध्यान ध्यान से करना होता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। उस विकल्प का चयन करें जिस प्रकार से तीसरा शब्द से संबंध है जैसा कि दूसरा शब्द का पहले से है। देखिए यहाँ पर एक हज़ार बारह का अनुपात एक हज़ार इक्कीस है, तो चौदह सौ सोलह का अनुपात क्या होगा। तो यहाँ पर देखिए इसी प्रकार से हमें करना होता है। देखिए यहाँ पर अगर हम इसको देखें तो ये किस प्रकार से है, देखिए यहाँ पर अगर हम इसको देखें तो आपका यहाँ पर अगर हम कर दें दस का दस गुणा अगर हम बारह, तो ये आपका जो है यहाँ पर अगर इसको देखें दस जो आपका यहाँ पर है इसको देखें तो ये आपका दस गुणा अगर इसको हम बारह कर देते हैं और इसमें देखिए दस अगर बारह करेंगे तो कितना आ जाएगा हमारा, और दस बारह मतलब एक सौ बीस प्लस एक किया तो हमारे कितना आया एक सौ इक्कीस आ गया, ठीक है। कितना आ गया एक सौ इक्कीस यहाँ पर आ गया जो यहाँ पर दिया हुआ है, ठीक है, एक सौ इक्कीस आ गया इस प्रकार से। देखिए इसको यहाँ पर नोट करें नीचे, ठीक है, तो इसको फिर दोबारा से नोट कर लेते हैं। यहाँ पर अगर दस, यहाँ पर अगर हम दस गुणा बारह करते हैं तो कितना आएगा हमारा एक सौ बीस, और प्लस एक करते हैं तो कितना हो गया हमारा एक सौ इक्कीस, ठीक है। तो एक सौ इक्कीस यहाँ पर इस प्रकार से आया है। तो उसी प्रकार से हमें यहाँ पर बनाना है चौदह सौ छः सौ सोलह को किस प्रकार से यहाँ पर क्या आंसर आएगा। देखिए उसी प्रकार से हम यहाँ पर क्या करते हैं, यहाँ पर करेंगे चौदह गुणा सोलह, ठीक है। तो चौदह गुणा सोलह, चौदह गुणा सोलह और आपका क्या करेंगे प्लस एक कर देंगे, ठीक है। तो चौदह गुणा सोलह जब यहाँ पर हम करते हैं तो कितना आएगा हमारा दो सौ चौबीस, ठीक है। चौदह गुणा दो सौ सोलह दो सौ चौबीस हो गया, प्लस आपका एक हो गया तो कितना हो जाएगा दो सौ पच्चीस इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका आंसर हो जाएगा दो सौ पच्चीस, ठीक है। तो आंसर क्या होगा दो सौ पच्चीस इसका आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से भी क्वेश्चन पूछ लेता है, आपको सारे जोड़ गुणा भाग इसमें कर कर देखनी होती है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। नीचे विकल्पों में से तीसरे पद से संबंधित है, उसी विकल्प जैसे कि दूसरा पद पहले से संबंधित है। तो यहाँ पर देखिए नृत्य का संबंध इस प्रकार से चाल से है, तो संगीत का संबंध किससे होगा। यहाँ पर अगर देखिए जिस प्रकार से नृत्य चाल से संबंधित है, संगीत का संबंध किससे होता है आपका, तो संगीत का जो संबंध होता है वो आपका नोट्स से होता है, ठीक है। किससे होता है आपका, नोट्स से होता है, ठीक है। तो संगीत नृत्य चाल चलता है तो उसी प्रकार नृत्य संगीत आपका नोट से संबंध यहाँ पर होता है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए है इसका आंसर। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में दिए गए विकल्प तीसरे से संबंधित है, उसी प्रकार से जिस प्रकार से दूसरा पद पहले से संबंधित है। तो ऑस्ट्रेलिया का कंगारू से संबंधित है। देखिए जिस प्रकार से यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया की अगर बात करूँ तो ऑस्ट्रेलिया में क्या पाए जाते हैं, यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया की बात की जाए तो ऑस्ट्रेलिया में आपके पाए जाते हैं कंगारू। तो न्यूजीलैंड में क्या पाए जाते हैं, तो न्यूजीलैंड की अगर बात करें तो न्यूजीलैंड में जो पाए जाते हैं वो आपके कीवी पाए जाते हैं, ठीक है। क्या पाए जाते हैं आपके कीवी पक्षी पाए जाते हैं, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा यहाँ पर, ऑप्शन नंबर ए इसका आंसर हो जाएगा कीवी, ठीक है। तो न्यूजीलैंड में आपके कीवी पाए जाते हैं।
चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से उस विकल्प का चयन करें जो नीचे दिए गए आकृति में सही से उसका अनुसरण करता है। ठीक है, तो यहाँ पर इसको देखते हैं। देखिए ये क्वेश्चन है आपका, तो समान के अनुसार यहाँ पर हमें बताना है जो आकृति नीचे उसका अनुसरण करती है। देखिए यहाँ पर इस आकृति को देखना है और ये कौन सी आकृति में है, तो यहाँ पर देखिए सेम आकृति, तो सेम आकृति यहाँ पर हमें देखनी है किसमें है। देखिए यहाँ पर अगर हम देखें पहले को, तो पहले में तो आकृति हमारी सेम है नहीं, क्योंकि यहाँ पर ये जो है आपका ये वाली आकृति यहाँ पर मैच नहीं खाती है। ठीक है, तो ये भी नहीं होगा, दूसरा ये होगा नहीं, तीसरा भी नहीं होगा। यहाँ पर अगर सी ऑप्शन को देखें तो बिल्कुल सेम टू सेम है। ठीक है, तो ये आकृति हमारी क्या हो जाएगी, ऑप्शन नंबर सी इसका आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, देखिए अगला क्वेश्चन है यहाँ पर उस आकृति का मतलब बताना है जिस प्रकार से आकृति पहले संबंधित है तो तीसरी आकृति चौथे का संबंध किस प्रकार से है यहाँ पर, तो आकृति संबंध यहाँ पर हमें बताना है। देखिए आकृति की यहाँ पे अगर बात करें कौन सी आकृति यहाँ पर संबंधित है। देखिए इन क्वेश्चनों को आपको ध्यान से करना होता है, बाकी आपको आसानी से देखिए जिस प्रकार से आकृति पहले में क्या है आपका वर्ग है, ठीक है, वर्ग है त्रिभुज के बाहर, ठीक है, त्रिभुज के बाहर है यहाँ पर वर्ग, तो यहाँ पर और आकृति दो में देखें तो त्रिभुज आपका, ये त्रिभुज जो है आपका बाहर है और यहाँ पर आपकी आकृति ये अंदर है। ठीक है, तो छोटा छोटा हो जाता है। वर्ग आपका 45, ठीक है, वर्ग क्या आपका 45 और त्रिभुज आपका 180 अंश घूम जाता है। ठीक है, त्रिभुज कितना घूमता है आपका, वर्ग जो घूमता है तो ये आपका 45 अंश घूमता है, 45 अंश घूमता है और त्रिभुज जो है आपका 180 अंश घूम जाता है। ठीक है, ये कितना घूमता है आपका 180 अंश। तो उसी प्रकार से हमें इस आकृति को यहाँ पर क्या लाना है, इसको अंदर वाली जो है इसको बाहर वाली को क्या करना है, आकृति को अंदर लाना है। और अब कितना घुमाना है इसको, एक सौ मतलब सॉरी पैंतालीस अंश इसको घुमाना है। तो 45 अंश जब इसको हम घुमाएंगे तो आकृति आपकी कौन सी हो जाएगी यहाँ पर देखिए, तो 45 अंश जब इसको हम घुमाते हैं, देखिए यह आकृति हमारी अंदर जाएगी। ठीक है, तो यह आकृति कहाँ जाएगी हमारी अंदर जाएगी और इसको 45 अंश जब घुमाएंगे तो ये वर्ग बन जाएगा। ठीक है, तो ये क्या बन जाएगा हमारा वर्ग बन जाएगा। और उसके बाद जो पंचभुज है इसको हम बाहर ले जाएंगे और 180 अंश घुमाएंगे। ठीक है, 180 अंश घुमाएंगे। ठीक है, कितना घुमाएंगे 180 अंश। तो यहाँ पर ये आकृति हमारी जब 180 घूमेगी तो इस तरीके से हमारा पंचभुज बनेगा। ठीक है, तो पंचभुज जो बनेगा हमारा इस तरीके से बन जाएगा। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर अगर इसके अनुसार देखें तो किस में वर्ग आपका, देखिए पंचभुज का 180 जब घूमेगी तो ये नीचा पूरा मतलब ये पलट के आपका ऊपर आ जाएगा, ये हिस्सा ऊपर पलट के ऊपर आ जाएगा। तो इसके अनुसार यहाँ पर अगर हम देखें इस आकृति को, ऑप्शन नंबर डी में आपकी आकृति आकृति समाहित है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर डी इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है उस आकृति तीन से संबंध, तो आकृति का संबंध बताना है यहाँ पर। तो यहाँ पर देखिए पहली आकृति में क्या है आपका वृत्त, यहाँ पर अगर हम वृत्त को देखें तो वृत्त आकार में यहाँ पर आपका बड़ा है, यहाँ पर आपका छोटा हो गया, ठीक है। तो यहाँ पर वर्ग आपका बड़ा हो गया। तो उसी प्रकार से यहाँ पर हमें क्या करना है, त्रिभुज को यहाँ पर हमें क्या करना है, छोटा करना है, ठीक है। तो त्रिभुज हमारा यहाँ पर छोटा हो जाएगा। त्रिभुज को यहाँ पर कहाँ देखते हैं, अगर आकृति हम यहाँ देखिए आकृति की कंडीशन सेम रहनी है तो ऑप्शन के अनुसार यहाँ पर अगर हम देखें तो ऑप्शन नंबर बी में आकृति हमारा त्रिभुज हमारा क्या है, छोटा हो गया है। और यहाँ पर अगर हम वर्ग को देखें तो वर्ग हमारा यहाँ पर बड़ा हो जाता है। तो ऑप्शन नंबर बी ही इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो कुछ क्वेश्चन आपको ऐसे भी हैं जो आप ध्यान लगाकर आंसर में डायरेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी इसका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, उस विकल्प का चयन कर तीसरे पद से ठीक उसी प्रकार से संबंधित। तो यहाँ पर बता देखिए यहाँ पर सीधे क्वेश्चन पर आते हैं। तो एम ए जी आई सी को लिखा है B H F Z L, तो सी ए वी आई एन को हम कैसे यहाँ पर लिखेंगे। देखिए यहाँ पर अगर बात करें तो यहाँ पर जो हुआ है आपका बी एम बी, तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर अगर बात करें क्वेश्चन की तो यहाँ पर इसको देख लेते हैं एक बार, एम ए जी आई सी, तो मैजिक को क्या लिखा इन्होंने यहाँ पर जो लिखा वो लिखा B H F Z L. तो यहाँ पर अगर हम देखें देखिए तो यहाँ पर आपका जो हुआ है माइनस एक हुआ है, वो किस प्रकार से यहाँ पर हुआ है, ठीक है। तो ये आपका सी है, ठीक है, ये आपका सी है। तो यहाँ पर देखिए अगर हम इसको देखते हैं यहाँ पर तो सी माइनस एक किया तो यहाँ पर बी आ गया, माइनस एक किया इन्होंने, अंदर से चल रहे हैं ये, ठीक है। तो यहाँ से इसमें चेंज होता चला गया। उसके बाद आई माइनस मतलब आई का कितना होता है आपका नाइन होता है, सी का कितना होता है आपका तीन होता है, जी का आपका सेवन होता है, एक, एक होता है, एम का आपका तेरह होता है, ठीक है। तो यहाँ पर माइनस एक क्या आपका एच आ गया, ठीक है। तो यहाँ पर बी का कितना होता है दो, ये आपका छः हो गया, ठीक है, आठ हो गया। उसके बाद यहाँ पर जी का सेवन और यहाँ पर आपका सिक्स हो गया, ठीक है। ए का एक माइनस एक करेंगे तो आपका जेड आ गया, ठीक है, जेड आ गया। उसके बाद एम का तेरह और एल का एल का आपका बारह, तो यहाँ पर माइनस एक हुआ है सब में, ठीक है। तो यहाँ पर क्या आपका माइनस एक हुआ है, उसी प्रकार से हमें इसमें माइनस एक करते चलना है, ठीक है। तो माइनस एक करेंगे यहाँ पर कितना आ जाएगा, एन का कितना होता है आपका चौदह, ठीक है।
तो एन का चौदह होता है, तो यहाँ पर अगर एक कम करें एन में से तो यहाँ पर तेरह आ जाएगा। तेरह पर क्या आता है हमारा एम आता है, ठीक है। उसी प्रकार से आई का कितना होता है, नाइन होता है, और नौ में से जब एक घटाएंगे तो कितना आएगा हमारा यहाँ पर आठ आ जाएगा, यानी कि आठ पे हमारा एच होता है। उसी प्रकार से बी का कितना होता है हमारा दो होता है, ठीक है। तो इसमें से जब एक कम करेंगे तो यहाँ पर क्या आ जाएगा हमारा ए आ जाएगा, ठीक है। और उसी प्रकार से यहाँ पर ए का कितना होता है, यहाँ पर एक होता है, और इसमें से माइनस एक करेंगे यानी कि छब्बीस, यानी कि यहाँ पर जेड यहाँ पर हमारा आ जाएगा, ठीक है। क्या आ जाएगा यहाँ पर हमारा जेड आ जाएगा। उसी प्रकार सी का कितना होता है हमारा तीन होता है, और इसमें से जब एक माइनस करेंगे तो यहाँ पर दो आ जाएगा, यानी कि बी यहाँ पर आ जाएगा। तो यहाँ पर M H A Z B, M H A Z B यानी कि ऑप्शन नंबर डी इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो डी इसका आंसर यहाँ पर हो जाएगा। तो इस प्रकार के क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, इस चीज़ को हमें ध्यान रख के करना है, और ये क्वेश्चन अधिकतर आप आसानी से कर सकते हैं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। दिए गए युग्म शब्द में निश्चित शब्द को देखिए यहाँ पर शब्द का संबंध बताना है। जिस प्रकार से चूहा का संबंध कृतक कृतंक से है तो उसी प्रकार से हमें इसका संबंध आगे भी बताना है। देखिए चूहा कृतंक, चूहा क्या है, कुतरने वाला प्राणी। कृतंक का मतलब होता है कुतरने वाला, ठीक है। कृतंक का मतलब आपका कुतरने वाला, तो कुतरने वाला प्राणी है एक आपका चूहा, ठीक है। तो कुतरने वाला प्राणी है आपका चूहा। तो उसी प्रकार से हमें यहाँ पर बताना है, ठीक है। मधुमक्खी मधुमछाल्य तो ये नहीं होगा, नाविक समुद्री जहाज ये भी नहीं होगा, ठीक है। बहेल स्तनधारी प्राणी, तो देखिए बहेल क्या है आपका एक स्तनधारी प्राणी है, तो ये सही है आपका ऑप्शन नंबर सी है, तो ये आपका सही है। जिस प्रकार से चूहे का संबंध कृतंक कुतरने वाले प्राणी से है, ठीक है, तो उसी प्रकार से यहाँ पर बहेल का संबंध किससे आपका स्तनधारी प्राणी से है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। सदस्य जोड़ी खोजें, तो यहाँ पर बताना है <clears throat> फेटर लाइब्रेट। तो यहाँ पर देखिए फेटर का जो संबंध होता है आपका बंधन से होता है, ठीक है। ये क्या है आपका बंधन, ठीक है। और लाइब्रेट आपका आज़ादी, बंधन आज़ादी। जिस प्रकार से बंधन का संबंध आज़ादी आज़ादी से है, तो उसी प्रकार देखिए यहाँ पे जो संबंध होगा वो हमें बताना है, ठीक है। देखिए यहाँ पर अगर ऑप्शन देखें तो सेकिल का मतलब संबंध होता है इसका बंधन, ठीक है। इसका संबंध भी क्या होता है आपका बंधन होता है, और लॉस का संबंध भी यहाँ पर आपका आज़ादी होता है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर जो अगर देखें तो ऑप्शन नंबर ए इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। ए इसका आंसर यहाँ पर हो जाएगा।
चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो लास्ट क्वेश्चन है आज के टॉपिक का, इसका बुक रीड, तो स्पीच का संबंध क्या होगा। देखिए जिस प्रकार से बुक को हम रीड करते हैं यानी कि पढ़ा जाता है, तो उसी प्रकार से स्पीच को क्या है आपका सुना जाता है, ठीक है। यानी कि भाषण, यानी जो भाषण होता है, स्पीच होती है, तो भाषण को क्या है हम सुनते हैं, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका आंसर यहाँ पर हो जाएगा। तो आज के टॉपिक में जितने भी क्वेश्चन थे मोस्ट मैंने आपके लिए करा दिए हैं, और आपने पिछली क्लास नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहाँ से जाके आप इसको देख सकते हैं। तो चलिए फिर मिलेंगे आपको कल के टॉपिक में, इसी में जो नेक्स्ट क्वेश्चन बचे हैं उन्हें लेकर के। तो आप अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और आपको हिंदी या आपको जीके की यूपी की देखनी क्लास कंप्यूटर की देखनी हो तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, उनको भी जाकर आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो चलिए फिर मिलेंगे कल नेक्स्ट क्लास के साथ, जब तक के लिए धन्यवाद।